दोस्तों हर किसी का सपना होता है कि वो बड़े होकर ऐसा इंसान बने जिसके पास एशो आराम और इतनी ज्यादा दौलत हो कि वो उस पैसे से कुछ भी कर सके जहां हर किसी को मुंबई जैसे माया नगरी में अपने सपनों को साकार होते देखना एक सपने से कम नहीं लगता जहां हर किसी को बचपन से ही बॉलिवूड की चका चौंद दुनिया में कदम रखने की हसरत होती है लेकिन क्या आप जानते हैं इस जगमगाती हुई दुनिया के पीछे एक काली स्याही वाला काला साच चुपा होता है जिससे शायद अब तक आप या बाकी आम लोग भी वाकिफ नहीं हो पाए हो और आज हम आपको बॉलिवूड के उन ही कुछ डार्क सीक्रिट के बारें बताने वाला है जिसके बारे में आपने शायद ही पहले सुनाओ तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी ये विडियो ये तो हर को ही जानता है कि बॉलिवूड की सेलाइबरिटी हर किसी के फेवरिट होते हैं सब अपने अपने स्टार को काफी पसंद भी करते हैं और लोग उन्हें अपना इंस्पिरेशन भी मानते हैं लेकिन इस चमकती दमकती दुनिया के पीछे ऐसे कई राज छुपे होएं जिससे परदा हटने के बाद आपके पैरो तेले जमीन ही खिसक जाए दरसल बॉलिवूड की चका चाउन भरी दुनिया को देखने के बाद इसके पीछे की काली सच्चाईयों को आम जनता सिव छुपाया जाता है जो की कभी भी किसी के सामने नहीं लाए जाती जहां मिताब बच्चन, सल्मान खान, अक्षा कुमार और शारुखान जैसे कलाकार को भारत में काफे इज़त दी जाती है जिनने उनके फैंस भगवान की तरह पूझते हैं जो की A-grade फिल्मों में काम करते हुँ दिखे जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं पैसों के लिए इन्होंने B-grade की फिल्मों में भी काम किया है जहां अमिताब बच्चन से लेकर शारुखान तक कई ऐसे bad scenes और sensational scenes दिये हैं जिन में उन्हें बिना कपडों के दिखाया गया और इसी तरह भी नितरी केटरिना कैफ ने भी अपने करीर की शुरुआद B-grade फिल्मों से ही की थी जिसमें उन्हें बूम फिल्म से अपने करीर की शुरुआद की थी और इस फिल्म में अमिताब बच्चन भी थे और शायद आप इस फिल्म के बारे में जानते हों और इस बारे में केटरिना जिकर करना भी पसंद नहीं करती अक्सरी बॉलिवोड सेलेब्रेटी को देख लोग अच्छे अच्छी बाते करना सीखते हैं क्योंकि उनके द्वारा बनाएगी फिल्मों में प्यार और रिलेशन को लेकर कई अच्छे बातें बताई जाती हैं लेकिन वहीं अगर आप इनके रियल लाइफ रिलेशन्शिप को देखें तो आपको सिर्फ एक्स्ट्रा मेरिटल, अफेर, डिवोर्स, धूका यही सब सुनने को मिलेगा जिसमें मिताब बच्चन धर्मेंदर, राजकपूर सहाब और दिलिप कोमार जैसे लेजिंडरी सूपर स्टार फिल्मों में चाहे जैसे भी नज़र आते हूँ लेकिन रियल लाइफ में इन कलाकारों ने अपने पार्टनर को इतनी बेशर्मी के साथ धोका दिया है कि जो शायदी को इंसान करता हो जहां अपने इंटर्व्यू में तो कलाकार रंग बेद का विरोध करते हैं लेकिन अगर आप इस चकाचान बरी दुनिया को गौर से देखेंगे तो पाएंगे जिसमें डार्क स्किन हीरो या फिरोइन्स बहत कम देखने को मिलेंगे और अगर एक दो हैं भी तो उन्हें काफी जादा रंग भेद का सामना करना पड़ा जहां विपाशा बसू से लेकर स्मिता पाटल तक और मनोज वाजपई से लेकर धनुष्ट तक कई असे कलाकार रहे जिनकी स्टोरी बताती है कि उन्होंने इंडस्ट्री में अपनी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दे और आपको मुंबई के इस चका चौंद भरी दुनिया के काली सच्चाई के बारे में जानकर कैसा लगा और आपको क्या कहना है कमेंट में जरू बताएगा साथ ये ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्स सब्सक्राइब दरू कर ले ना